गुस्सा होना मनुष्य का एक स्वभाव है। हर मनुष्य अपने जीवन में किसी वस्तु को लेकर या किसी कारणवश गुस्सा हो जाता है। ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, जब हम आज के Susamachar को ध्यान से पढ़ते हैं तो प्रभु यीशु आज के Susamachar के माध्यम से हमें दो बातों को बतलाते हैं। पहली बात है कि हमें हमारे जीवन में गुस्सा नहीं होना है और दूसरी बात है कि हमें एक दूसरे को क्षमा करना है। गुस्सा होना मनुष्य का एक स्वभाव है। हर मनुष्य अपने जीवन में किसी वस्तु को लेकर या किसी कारणवश गुस्सा हो जाता है, किसी व्यक्ति के प्रति गुस्सा हो जाता है। लेकिन प्रभु यीशु जब हमें आज के Susamachar में गुस्सा ना होने के लिए कह रहे हैं तो हमें एक विशेष प्रकार के गुस्सा के बारे में बतला रहे हैं कि जब हम किसी व्यक्ति के प्रति गुस्सा हो जाते हैं और उस गुस्से को हमारे हृदय में पनपने देते हैं, जब हम इस गुस्से को उस व्यक्ति के प्रति हमारे हृदय में पनपने देते हैं तो हमारा यह गुस्सा उस व्यक्ति के प्रति बदले की भावना की ओर ले चलता है और हम बदला लेने की ताक में रहते हैं। इसलिए प्रभु यीशु आज के Susamachar में हमें गुस्सा ना होने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि यदि हम गुस्से की भावना में आकर के किसी व्यक्ति के प्रति बदले की भावना से हम जीवन व्यतीत करते हैं तो हम एक कदम पाप की ओर हम बढ़ाते हैं। इसलिए आज के Susamachar में प्रभु यीशु हमसे यह भी कह रहे हैं कि यदि तुम अपना बलिदान लेकर प्रभु के बलिवेदी के पास आ रहे हो और तुम्हें यह मालूम होता है कि तुम अपने भाई या बहन के प्रति गुस्से में हो और बदला लेना चाहते हो, तो तुम अपना बलिदान प्रभु के वेदी के पास चढ़ाने के पूर्व अपने भाई या बहन के पास जा कर के उसे सर्वप्रथम क्षमा मांगो, तत्पश्चात तुम अपना बलिदान है उसे प्रभु के वेदी के पास चढ़ाओ। इसलिए ख्रिस्त में प्यारे दोस्तों, जब हम आज के Susamachar पर मनन चिंतन कर रहे हैं तो आइए प्रभु से हम विशेष कृपा और आशीष के लिए प्रार्थना करें कि हम हमारे जीवन में गुस्से की भावना में आकर के इस गुस्से को हमारे हृदय में किसी व्यक्ति के प्रति पनपना ना दें, ताकि हम हमारे जीवन में किसी व्यक्ति के प्रति हम बदला लेने के लिए सोचें। और आइए हम प्रभु से यह भी प्रार्थना करें कि प्रभु हमें कृपा प्रदान करे कि हम एक दूसरे को हमारे जीवन में क्षमा प्रदान करें। आमीन।